दोस्तों आज किस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी क्लास 8 हिस्टरी सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 9 को स्टार्ट करने वाले हैं और यह हमारा पार्ट फर्स्ट रहने वारा है ठीक है तो यहां पे आप सभी का चैप्टर का नाम है दी मेकिंग ओफ दी न नैशनल मॉवमेंट की जो हमारी नैशनल मॉवमेंट होई थी 1947 के लिए वह आपकी कैसे बनी थी उसको बनाने के पीछे हमारे क्या-कारण रहे वह हम सब यहां पर स्टड़ी करने वाले हैं ठीक है तो चलो यार फट अफट से स्टार्ट करते हैं अब यहां पर आपको फिक तके जाते हैं जिससे क्या हो जाता है कि लोको को बहुत ज़्यदा आसु आना स्टार्ट हो जाते हैं तो उस गैस का इस्तमाल यहां पे कर रका है भूसको देख सकते हैं पौलिस वालों ने ठीक है अब यहाँ पे बोलता है In the previous chapters we have looked at कि भई जो हमारे पिछले chapters थे वहाँ पे हमने सिखा क्या क्या सिखा वो यहाँ पे बताता है कहता है The British Conquest of Territories and Takeover of Kingdoms कि भई जो अंग्रेज थे वो यहाँ पे कैसे आए और कैसे उन्होंने अपने सामराज्य को बढ़ा किया और कैसे राजाओं को अपने अंडर में ले लिया फिर बताते हैं Introductions of New Laws and Administrative Institution की भई वो अपने अब नए नए लोई हाँ पे लेकिआने लगे थे और वो जो हमारे परसासन के इंस्टिउशन थे अब अपने आप से चलाने लगे थे अब बताते हैं Changes in the Lives of Peasant and the Tribals जो आपके ट्राइबल लोग थे और जो आपके किसान यानि में खेती से जुड़े लोग थे उनके जीवन में कुछ परिवरतन वो लोग लेकिया थे वो भी आप सभी पहले ही जान चुके हैं हमारे पिछले चेप्टर के अंदर अगर आपने किसी चेप्टर की वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो आपको complete playlist हमारे चैनल के उपर देखने को मिल जाएगी तो आप वहाँ पे जाके अपने जो भी आपको चेप्टर भी रहता उसको कवर कर सकते हैं अब आगे बोलता है educational changes in the 19th century की भई जो आपकी 19 वी स्ताबदी थी वहाँ पे आपके क्या कुछ education से जुड़े हुए बदलाव लेकिया है वो लोग उसके बाद debates regarding the condition of women की भई जो आपकी women थी यानि की औरते थी उनको लेकर क्या कुछ यहाँ पे debate हुई और जो आपकी 19 वी स्ताबदी थी उसके अपके क्या कुछ बदलाव आए उसके बाद हमने study किया challenges to the caste system की भई हमारा caste system था उसके विरुद कैसे बाते खड़ी होने लेगी social and religious reform और जो हमारे समाज के अंदर और धरम के अंदर कैसे परिवर्तन आने लेकि जैसे कि आपकी सती पर था के बारे बारे मैंने आप सभी बताया था कैसे कुछ यहां पर बतलावाई फिर हमने study किया the revolt of 1857 and after math कि भई आपके 1857 की कारानती कैसे हुई और उसके बाद क्या scene हुआ उसके बाद हमने study किया the decline of crafts and growth of industries कि भई जो आपका हाथ से काम होता था यानि craft work होता था उसका तो अभी हमें पतन होने लगा और जो आपकी factory या वगएरा थी वो आने लेगी तो यह सबी बाते आपको अब तक पता होने चीए हमारे इस chapter को समझने के लिए ठीक है अब यहां पर आगे बोलता है कि भई आपने सारे इशू पहले ही पढ़ लिए तो आपके माइंड में क्या यह बात आई क्या नहीं आई कि जो अंग्रेज लोग थे अब उनसे जो भारत की लोग थे निराश हो चुकी थे क्या आपको ऐसा लगता है या फिन नहीं लगता है वो भी आप सोची एक बार फिर कहता है if so how were different groups and classes dissatisfied अगर ऐसा था तो भी जो आपकी अलग-अलग different different लोगों के ग्रूप थे और classes थी वो कैसे यहाँ पर dissatisfied थी तो यहाँ पर सबसे पहले आप सभी को बताता है the emergence of nationalism यानि कि हमारे अंदर एक राश्टर की भावना कैसे उत्पन हुई और कैसे बार नि उपर development हुई पीछले वाले भी slide में हमने देखा था इन सभी ने लोगों के mind में एक crucial यान के बहुत important question जगाया वो question क्या था what is this country of India and for whom is it meant कि भाई आखिरकार ये country जो इंडिया है किसके लिए है और कौन इसके उपर रह किसका इसके उपर राज होना चाहे अधिकार होना जीए the answer that gradually emerge was India was the people of India अब यहाँ पर इसका जो उत्तर था लोगों के मन में धीरे धीरे आगे चलके आने लगा और वो उत्तर निकल के आये कि भाई जो हमारा इंडिया है इंडिया के लोगों के लिए होना चाहिए all the people irrespective of class, cler, caste, creed, language or gender and the country, its resources and system were made for all of them यानि कि भई जो हमारा देस है, हमारा इंडिया है, हम सभी के लिए है, इसमें ये कोई बात में है कि भई ये इस class के लोग है, हम इस class के लोग है, इनका color काला है, हमारा गोरा है, तो ये कुछ बाती नहीं है, ना कोई caste से मतलब बगता है, ना कोई भासा से और ना ही कोई gender स इंडिया सभी का है जाहे कोई किसी भी integr का हो जो caste है जो बहwalk किने दर लोग रहते हैं उनहीं का इंडिया है और यह आप पर इंडिया के लोगों का ही अधिकार हो ना जी अब यहां पर इस उत्तर के बाद लोगों के मन में ये बात आने लगे कि भई जो ये बिटिश लोग है ना वहां बाहर से आके हमारे उपर राज कर रही है हम लोगों को इन्होंने subjugate कर रखा है अपना काम करवाती है जो भी कुछ करना होता है इनकी control में होता है सब कुछ यही control करती है जब तक हम इनको यहां से उखाड कर बाहर नहीं फैकेंगे तब तक इंडिया इंडियन्स के लिए नहीं हो सकता और हम यहां पे अच्छे से freely नहीं रह सकते फिर बताते हैं this consciousness begin to be clearly stated by the political association formed after the 1850 और ऐसी बाते आपके जो political institution बने थे 1850 के बाद वो भी सभी ही बाते करने लगे इस specially those that come into being in the 1870s and 1880s और हम बताते हैं कि इस specially अगर आपको बताएं तो जो आपके 70s से 80s के बीच में जो political groups बने थे न और हो ने इन बातों के उपर ज़्यादा दबाओ दिया फिर बोलते हैं most of these were led by the English educated professionals such as lawyers अभी हमें बताते हैं कि इन में से ज़्यादा तर जो political groups थे उनको मतलब की वो सलाह लेते थे यहापे जो English educated professionals थे ना दो फेर थे उन से इंपोर्टेंट वन्स वर्दी पूना सरवाजनिक सभा इंडियान Association यहाँ पर बताते हैं कि उन में से एक आपकी इंपोर्टेंट ऐस्याइशन थी जिसका नाम है आपका पूना सारवजनक सभा जो की आपकी एक इंडियन सभा ज़सियेशन थी इंडियन सावबार ओर एक आपकी ऑपकी दियनश-वाजन सभा झाल यहobed 쿠 का ओनौ पर उस इंडियन नेशनल कोंगरेस और इनी में से आपकी एक थी INC यानि की हमारी इंडियन नेशनल कोंगरेस अब बताते हैं note the name पूना सारवजनिक सभादी लिटरिली मीनिंग और सारवजनिक इस फो और फोर ओल पीपल अब यहां पर आप इसको नाम को ध्यान से पढ़ो यहां पर पहली association का क्या नाम पढ़ा हम लोगों ने पूना सारवजनिक सभादी सारवजनिक का मतलब क्या होता है आप सभी को पता होना जीए और इसी को लेके आगे बढ़ेंगे और बताते हैं तो many of these associations functions in specific part of the country their goals were stated as the goal of all people of India not those of any one region, community or class अभी हमें बताते हैं कि ये बात अलग थी कि आपकी महलब कि ये पूना की सबा है तो बिसके लिए आपकी ये पूना में काम करती हो अभी हमारी बाकी सबाही थी मानो इस एरिया में काम करिये कोई सबाब की इस एरिया में काम करिये लेकिन इनका ये नहीं था कि हमें हमें सवराज चाहिए यानि कि हमें इस एरिया एरिया को सवराज दिलाना है इनका मोटिव यही था कि हमें पूरे इंडिया के लिए काम करना है भाई हमें अपने एरिया के लिए काम नहीं करना जास्ट यह बात भी हमें समझ सकते हैं ठीक है अब यहां पे आगे बला बताते हैं तो इन लोगों का ये मानना था कि भई जो हम इंडियन लोग है न वो सोवर्जियन होने चीए और यहाँ बताता है कि भई इनका ये मानना था कि जो हमारे डिसीजन है याने कि हमारे देश में क्या होगा इसके ओपर कोई अधिकार नहीं है ब्रिटिश लोगों का डिसाइड करने का ये सब हम डिसाइड करेंगे यहाँ पर सोवर्जिन का मतलब आप सभी को हाँर बताता है और कहता है कि अब इसको आपको और छिछ से調 Rapha ले सकते हैं यह आपके घर हो गया, अब आपके घर में मानो यार आप कोई बात चल रही है यहाँ पर, आपकी मम्मी पापा की और आपकी, ठीक है, और अब यहाँ पर कोई भार का इंसान है, अब यार आपके घर का मैटर है, तो आप तीनों लोगी तो सोल करोगे ना, यह थोड़ी है कि भार का इंसान आपके यहाँ पर सलाह देगा, तो वही कुछ सीन है, तो यहाँ पर आप क्या हो, सो वर जीनों, तीनों के तीनों, ठीक है, यहने कि अपने डिसीजन खुद से ले सकते हो, तो यही बात यहाँ पर समझाना चाता है, तो मेबी यह वर्ड आपको आज के बाद क्लीर होना चाहिए, ओके, सो अब आगे बोलते हैं, the dissatisfaction with British rule intensified in the 1870s and 1880s, कि भई आपका जो 70s से 80s का टाइम रहा, इस दोरान, लोगों के अंदर काफी मतलब यह भावना आया लेगे कि यह British लोग तो काफी गलत है, the arms act was passed in 1878, dis allowing Indians from possessing arms, अभी हाँ यह अंग्रेज लोग आपके 1878 के अंदर एक act लेके आया थे, जिसको यह arms act भी बोलते हैं, जिसके अंदर इसने हम लोगों को यहाँ पर बैन लगा दिया कि हम अपने पास अथियार नहीं रख सकते, in the same year, the vernacular press act was also enacted in effort to silence those who were critical of the government, और उसी year, यानि कि उसी साल, my friends, इन लोगों ने आपका यह vernacular press act भी पास किया, अब इसका मतलब यह था कि भई, अब मानो यहर कोई, देखो, कोई गल्द काम कर रहा है, तो आपके जो newspaper वगएर होते हैं, उसके बारे में बाते लिखते हैं, आप सभी को परते हैं, तो इन लोगों ने उनको दबा दिया और कहा कि भई, तुम हमारे कोई बात ही नहीं लगोगे, तो यह था, गल्वने के, अब बताते हैं, अब बताते हैं, अब बताते हैं, अब अब अन कर दो एक्ट यह सsalब यह बात हैं, अब यहां पर इसके लिए आप सभी को बता रहा है, कि अगर आपके Labor, जो धे न, अन उनको भी उन लोगों ने अपने कंट्रोल में ले लिया यानि कि वो उनकी पर्मिशन के बिगर कोई ऐसी वैसी बात ही नहीं चाप सकते तो गवर्मेंट के विरूद और इसी का फाइदा उठाकर नोंने काफी सारे बिल्स वगारे को भी पास किया अब यहां पर बताते हैं फिर आपका एक बिल आया जिसको यहां पर बोला जाता है अलबर्ट बिल और इस बिल का मतलब यह था कि बही जो बिल्स के जज़ हैं उरोप के जज़ हैं और इंडियन के ज़़ हैं उन सभी का बराबर सम्मान होना चाहिए उनका बराबर लेवल होना चाहिए इस बिल की य इंडियन्स के जज़ है जो हमारे साथ में आके बैठेंगे तो उन्होंने इसको नहीं माना और इस वज़ा से यार रेसिकल याने कि उनकी स्कीन को लेके और मतलब की इंडियन्स और मतलब बिटिश को लेके उनके मन में काफी मन मुटावाया हम इंडियन्स की मन में कि हमें भी बराबर कादिकार मिलना चाहिए उसके बाद अब यहां पर बताते हैं कि भाई अब यार इस बिल के पास होने के बाद उनकी जो मुमेंट मतलब जो पहरे चल रही थी असोशेशन लोग बना रहे थे इनके खिलाफ लड़ने के लिए अब उसने और ज़्यादा तेजी पकड़ ली और यहां पर बताते हैं कि भाई जो आपकी 72 से ज़्यादा ऐसी डेलिगेट्स बन चुकी थी ना जब उन सभी की मेटिंग थी बोंबे के अंदर दिसंबर 1885 में तो तब नी थी आपकी इंडियन नेशनल कोंगरेज ठीक है फिर बोलते हैं अरली लीडर्शिप दादा भाई नरो जी उसके बाद बोलते हैं आपको यहां पर फिरोजी सा महता और हमारे यहां पर हैं बाद दूरदीन तयाब जी और डबलू सी बैनर जी उसके बाद सुंदरनात ब पॉबलिसिस्ट सैटल इन लेंडन और फॉर टाइम मेंबर ओफ दी बिटिश पार्लियमेंट गाइड दी यंगर नेशनलिस्ट अ रिटार्ड बिटिश ओफिसल ए ओ हुम औलसो प्लेड आ पार्ट इन ब्रिंगिंग इंडियन फ्रों दी वैरियस रिलिजियन तोगैदर अ हमारा खुद का अधिकार होना चाहिए और सभी के अंदर हमारे नेशन की एक भावना होने चाहिए कि हम सभी हैं इंडियन से हमारे अंदर ये भावना होने चाहिए ठीक है तो इहर इसको जगाने के लिए यहां पर इन बहुत सारे लोगों के आपको नेम दे रखे हैं सभी भी लोगी इकठा हुए उसके आप में बताते हैं कि आपकी रिटार ब्रिटिश ओफिशल लोग थे जैसे कि आपकी एओ हयूम हो गए इन्होंने भी यहाँ पर बाद में जोइन किया उसके बाद पब्लिसिस्ट का मतलब भी आप सबी को बता रहे हैं जो कि आपका वरड़ यहाँ पर है कि भाई पब्लिसिस्ट उसको कहा जाता है जो कि आपके अपने आइडिया को लोगों तक पहुंचाता है पब्लिक लिए जैसे कि भई उसने अगर कोई information उसको मिली है या फिर कुछ भी उसको मिला तो वो लिक के कैसे भी करके लोगों तक उस बात को पहुँचाता है ठीक है तो अब बारी आती है हमारी source first को study करने की अब कहते हैं How did the Congress seek to speak for कि भई जो Congress थी अब आपकी कैसे मनलब की अपनी बातों को सामने लाने के लिए यानि की बात करने के लिए क्या क्या उसने मतलब की तरीके अपनाई कैसा कुल सुने किया वो सभी हम जानने वाले तो यहां बे बताते हैं A news paper The Indian Mirror wrote in January 1886 1886 The first Indian National Congress at Bombay is the nucleus of a future parliament for our country and will lead to the good of inconvenience inconvenable magnitude for our country basically यहां पर आप सभी को बताता है कि भाई एक news paper ने आपका जिसको नाम था आपका Indian Mirror उसने लिखा January 1886 को कि भाई जो पहला हमारा Indian National Congress है Bombay में जो यह लोग जुड़े हैं की बात हुई है एक meeting बनी है association बनी है तो यह एक nucleus है यानि की यहर एक केंदर बिन्दो आपको पता हुआ हमारा cell होते हैं अगर आपने science में study कर रहा हुगा तो उसके center एक मिनट यार यह cell ही गायब हो गया देखो आपका cell होते है आप सब़े को पता होगा ओ शिट देखो आपका cell होते है इसके center में यह होता है आपका nucleus तो यह बता रहे हैं कि basically अब यह जो Congress थी न वो हमारा nucleus बन चुकी थी ठीक है और इन लोगों का यह मानना था कि भाई यह हमारा जो future का Parliament बनने वाला इंडिया का उसे को संभा लेगी ठीक है अब आगे कहते हैं अब यहां पर बताते हैं कि जो आपके बदरुदीन तयब थे तयब जी थे उन होने Congress के अंदर President की तरह काम किया 1887 के अंदर और फिर यहां पर आप सभी को बताया जाता है कि भाई इसके अंदर यह नहीं था कि भाई उस धरम के लोग है उस धरम के लोग नहीं है और यहाँ पर बता रखा है कि दादा भाई नरो जी बुक पोवर्टी एंड अन ब्रिटिश रूल इन इंडिया ओफरिंग आस कैचिंग क्रिटिसीजम ओफ दे एकनोमिक इंपक्ट ओफ ब्रिटिश रूल अब हमें बताते हैं कि जो इन्होंने अपनी बुक लिगी थी न वो हमारा जो नीशन था यानि कि एक देश कैसे बनाया जाए देखो यहां पर क्या सीन हो रहा है मैं भी कुछ फ्रेंट्स के माइंड में का इंफूजन हो सकता है जो मैं इसको भी दूर कर देता हूं ठीक है अब यार देखो हमारा इंडिया बनने से पहले आप सभी को पता है देखो यार एरिया तो हमारा यही रहा होगा जो भी हमारा है आप सभी को पता होगा ठीक है लेकिन आप सभी को पता है कि यहां पर आपका बंबए आज की टाइम पर है और आपका पूरा महराश्ट्रा बनता है यह लेकिन यार उस टाइम पर आप समझ सकते हो कि यह किसी ए उन सभी के अंदर हम एक भावना जगा दे कि भई हम लोग यहाँ पर स्टार्टिंग से रहते हैं तो यह सारी लैंड हमारी है और हम सभी क्या है इंडियन्स ठीक है और फिर पूरे देश को हम नाम दे देंगे बाद में इंडिया और हम सभी एक हो जाएंगे तभी हम इस सारे एरिया से अंगरेजों को निकाल के भार फैक पाएंगे तो यार यह कुछ बाते वे तक चलग रही है ठीक है ना तो अब में भी आपके माइंड में कल्देरी पिक्चर होनी चाहिए ठीक है आप कोई डाउट नी बचना चाहिए बाकि अगर अब भी कोई डाउट है तो अब आगे बताते हैं अब यहां पर बताता है अब यहां पर बताता है और उसके जो अब्जेक्टिव थे ज्यादा हाई लेवल के नहीं थे यानि कोई बड़े लक्षे यहां पर नहीं थे लक्षे में गोल अब आगे बोलते हैं दूरिंग इस पिरियेड इट डिमांड अग्रेटर वोईस फूर दी इंडियंस इन दी गवर्मेंट अद इन अडिमिंस्टरेशन इट वोंटिड दी लेजिलेटिव काउंसिल तो बीमेड मेर रिप्रेजेंटेटिव थी वो वो लोग अभी तक बिटिश गवर्मेंट से यही डिमांड कर रहे थी कि भाई जो यहां पर ओफिसर लोग लगते हैं हमारे इंडिया के उनको भी आप हाई लेवल पे लेकी जाएए जो पारलिया मेंट है जो लेजिसलेटिव काउंसिल है उसके अंदरा आप एक का होगे हमको भी जहें दीजिए हमारी सीटों को और बढ़ाए और हमारा भी यहां पर बराबर का सम्मान होना जाए तो मतलब की कुछ ऐसे कुछ गोल वो लोग अभी तक अपने लेकी जाए थी ठीक है अब कहता है फूर दिस परपर इट कोल्ड फूर सीविल सर्विस एक्ज हए तो वो जो आपका एक्जैम होता है वो भी पहले लंडन में होता था लेकिन अब यह लोग डिमांड करना लिए कि वो एक्जैम भी यानि की वो एक्जैम और पेपर आपका इंडिया के अंदर ही होना चाहिए अब बताते हैं दिदीमांड फूर इंडियनायजेशन ओफ the responsibility since british officers were sending a major part of their large salary home industrial indianizations it was hoped would also reduce the drain of wealth to england other demands include the separation of the judiciary from the executive the repeal of the arms act and the freedom of speech and expression अब यहां पर बताते हैं कि भई basically scene क्या हो रहा था कि यहां पर इसी के साथ साथ जो racism के कि भई जो आपके British लोग हैं वो मतलब की बड़े माने जा रहे हैं जो हम Indian's लोग हैं वो छोटे माने जा रहे हैं racism होता है बसके लिए आपके मतलब की आपकी दो skin color होता है ना उसके base पर यानि कि वो थोड़े गोरे थे हम थोड़े मतलब की उनसे थोड़ा हमारा रंग थोड़ा वैसा रहता है आप सभी को पता होगा अब आगे बताते हैं कि भई जैसे कि भई वो अंग्रेजों का ऐसा माना था कि बड़ी बड़ी जोबसं को सिरफ हमी लोग संभाल सकते हैं यह नहीं संभाल सकते लेकिन कोंग्रेस यह डिमांड कर रहे थी कि भई यहाँ पर इन लोगों को भी बड़ा अधिकार मिलना चीए और इनकी भी डिमांड बढ़ने चीए लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा था कि जो ब्रिटिस ओफिसर्स थे उनकी बहुत सारी सेलरी वहाँ पर लोग लेते थे थे सारी सेलरी को वह इंगलेंड में भेज देते थे बाद में जागी तो इससे हमारे इंडिया से ड्रेन ओफ वेल्थ हो रही थी यानि कि जो हमारे इंडिया का पैसा था वो सारा अब इंगलेंड की तरफ जा रहा था बिसिकली और यहाँ पर कुछ वे डिमांड बेर रखेग उनके पास भी अधिकार होना चाहिए कि भाई वह अपने कोई भी बाते सामने लाके हमारे पास रख सकें ठीक है अब आगे बताते हैं कि भाई जो आपने पहले एक ला लेकि आया है उस ला को आप फिनिश कर दो यानि कि उसको अंडो कर दो अब फिनिश कर दो और जो आप मलब कि बिसकली यही बात आपको समझाना चाहता है यहाँ पर ज्यादा डीप में जाते हैं ठीक है अब हमारे पास आती है यार एक्ट चोज तो डू सो कि भाई आपने देखा यार सुरुवात सही जो आपकी कॉंग्रेस थी वो क्या चिला रही थी कि भाई सभी लोग यहाँ पर साथ में आएंगे सभी के लिए हम फाइट करेंगे सभी के साथ मिलके चलना चाहिए तो वो ऐसा यहाँ पर क्यों कर रही थी अब यह लोग बताते हैं कि भाई जो कॉंग्रेस के स्टार्टिंग में जब गुरूप बना था तो वो लोग यह बात भी बोलते थे कि भाई यह हमारे लिए आगे चलिके एकनोमिक इशू को भी लेके आ सकते हैं यूकि जो बिटिश रूल है वो हमारे इंडिया के अंदर गरीबी और जो हमारे यहां पर अकाल पढ़ते हैं उनको लेके आ रहा है फिर बताते हैं इंक्रीज इन दे लैंड रिवेन्व हैड इंप्रोवाइजड पीजन्ट एंड जमीदार एंड एक्सपोर्ट्स ओफ दी ग्रेंस तो यूरोप एंड क्रियेटिड फूड शूर्ट हो सकती है तो यह बाते कॉंग्रेस उस टाइम पर बोलती थी अब बता रहे हैं थी कॉंग्रेस डिमांड रिडिक्शन ओफ दी रिवेन्यू कट इन मिल्टरी एक्सपेंडिचर एंड मोर फंड्स फूर इरिकेशन उनकी डिमांड यह थी कि भई आप एक काम करो जो आप यह साल टेक्स त्रीटमेन्ट ओफ इंडियन लेबर्स अब्रोड एंड इस सफरिंग ओफ फूरेस्चर ड्वेलर्स अ अब उन्होंने कहा कि भई आप मतलब कि जो भी एतने सारे ला पास करते हो जो की लेबर को आप मतलब कि अपने साथ में वहां पे काम कराने के लिए लिए जो जंगल में लोग रहते हैं, वो कितना सफर कर रहे हैं, अब सभी के लिए उनके लिए कोई बात सोचों, उसके बाद बताते हैं, कोज़ बाइन इंटर्फरिंग फोरेस्ट अड्मिनिस्ट्रेशन, अब सब्सक्राइब बातों से आप इजली इस बात को कह सकते हूं कि भाई जो आपकी गोंगरिश थी, उसका काम जस्ट एजुकेट करना ही नहीं था लोगों को, यानि कि वो सिरफ उन लोगों के लिए काम नहीं कर रहे थे, जो कि जमिदार थे, प्रोफेशनल लोग थे, बिजनसमेल लोग थे, इंडरिस्ट्रियस लोग थे, जबकि वो सभी लोगों को इन बातों के लिए अवेर कर रहे थे, सभी लोगों तक ये बाते पहुंचा रहे कि उन लोगों ने काफी सारे नूजवेपर के अंदर बाती लिखी आर्टिकल पुब्लिश किये जो की बताती है कि भई कैसे हमारी जो एकनोम है उसको ये लोग रुइन कर देंगे बिल्कुल नस्ट कर देंगे अगर ऐसा ही करें गए तो अब यह लोग यहां पर ऐसे ही बातों को लोगों तक पहुंचाते और फिर अपने लीडर्स को दूर दूर तक पहुंचाते कि भाई आप वह पर जागे इस बात को बता गया वहां पर जाकर जैड़ा लुगों को हम अवेर करेंगे तब ही हम इनके सात में लड़ पाएंगे के सामने, they felt that the British had respect the ideals of freedom and justice and so they would accept the just demands of Indian what was necessary therefore was to express these demands and make the government aware of the feeling of the Indians अब यहाँ पर यह लोग बताते हैं कि भई इसलिए लोग यहाँ पर यहाँ बहुत सारी moment करते थे वो बताते थे कि भई government हमारी बातों को सुने समझे और हम Indians के लिए इन सारी चीज़ों को ठीक करें जिसे कियर हमें help भाई ठीक है अब बारियात हमारे पास सोर सेकेंड की देखते हैं यह हमें क्या बात बताती हैं यह कहती हैं in pursuit of gold this is what a moderate leader दिन्शो वोचर रोट टू नरोजी in 1887 यह जो हम बाते लिखने वाले हैं यह वो बाते हम study करने वाले हैं जो कि एक moderate leader ने आपके नरोजी को लिखी थी 1887 के अंदर तो देखते हैं क्या कुछ बाते लिखी थी उसको तो भी हाँ पर कहते हैं पैरो जे शाहा इस nowadays to busy with his personal work they are already rich enough they are already rich enough Mr. Telang to remains busy I wondered if all remain busy in the pursuit of gold can the progress of the country be advanced freedom is our birthright अब basically आर यहाँ पर क्या बता रहा हैं कि नरोजी को यही बात लिखी थी कि भई जो हमारे पैरो जे शाहा जेसा है और यहाँ पर मतलब की बहुत सारे जो हमारे ऐसे ही group के leaders हैं वो यार आज कल मतलब की अपने कामों में बहुत ज़ादा busy हो रखे अगर वो अपने ही कामों में ऐसे busy रह पाएंगे तो क्या जो हमारी country थी वो आगे बढ़ पाएगी क्या वो growth कर पाएगी तो यह कुछ question होने से पुछा संदरोजी से अब आगे बोलते हैं freedom is our birthright कि भई जो freedom है आजादी है वो हमारा आजादी मतलब की बचपन से अधिकार है यह बात यहाँ बिसकली बोलना चाहता है अब कहता है but by the 1890s many Indians began to raise question about the political style of the Congress in Bengal, Maharashtra and Punjab leaders such as the VP in Chandrapal, Bal Ganga Dhar Tilak, Lala Laj Patrai were beginning to explore more radical objectives and methods they criticized the moderates for their politics or prayers and emphasized the importance of self-reliance and constructive work they argued that people must rely on their own strength, not on the good intentions of the government people must fight for the savraj Tilak raised the slogan freedom is my birthright and I shall have it अब यहाँ बिसकली क्या बाते बताता है कि पर जो आपका 1890s के around का time था उस time पर Congress के मतलब की बहुत सारे जो ऐसे लीडर थे जो कि Congress के खिलाफ हो गए थे वो कह रहे थे कि Congress तो एक political style में हाँ पे काम कर रही है आपके बंगाल, महराश्टरा, पंजाब के जो बहुत सारे लीडर थे जैसे कि आपके बिपींच अंदर पाल हो गए, बाल गंगाधर तीलक हो गए लाला लाज बतरा हो गए इन सभी का यही कहना था कि भाई इनके objective हमें थोड़ी ठीक नहीं लग दे तो आप लोग अपने लिए मतलब की खुद से अपने लिए खुद के लिए लड़िये यार आप अपने खुद के मतलब की अपने अंदर होसरा जगा यह हमारे पुरा एक इंडिया होना चीए यह बात हम सभी के अंदर होने चीए अपने इक strength लेका यह जो हमारी intention है वो अच्छी होने चीए गुड होने चीए और साथ में हमको अपने सवराज के लिए fight करनी पड़ेगी लड़ना पड़ेगा ऐसे moderate होने से वो थोड़ा political होने से बात नहीं बनने वाली ठीक है जो कि वो आपके activity जो कि कहती है what problems regarding the early congress does this comment highlight कि भई ये जो comment अभी हमने पीछे पढ़ा इसने क्या कुछ बात है highlight की congress के बारे में उस time ठीक है हम आगे बोलते हैं आपका जो 1905 का टाइम था उसके उस time पे जो आपके वाइसरोई करजन थे उसने बंगाल को दो भागों में डिवाइड कर दिया यहां पे उस time पे जो बंगाल था ना वो सबसे बड़ा मतलब की आप राज्य कह सकते हैं British इंडिया का था और भई यहां पे बताते हैं कि उस time पे उसके अंदर बिहार का भी उडिसा का भी काफी सारा पार्ट अंदर में आता था उसके मनलब कि आपके बंगाल के अंदर है फिर बताते हैं ति British argued for dividing बंगाल for reason of administrative convenience और उनका यह कहना था कि भई हम इसको इसलिए divide कर रहे हैं क्योंकि इससे हमें जो हम low वगएरा बनाते हैं उसको बनाने में थोड़ी असानी होगे ज़ाद अच्छे से उसकी implementation हो पाएगी but what did administrative convenience mean? whose convenience did it represent? अब यहाँ पे बताते हैं कि भई आखिरकार इससे फाइदा किसको होगा अब administrative कोन कर रहे हैं? British के लोग कर रहे हैं तो convenience किसको होगी? British लोग को ही तो होगी फिर आगे बताते हैं Clearly, it was closely tied to the interest of British officials and businessmen. Even so, instead of removing the non-Bengali areas from the provinces, the government separated East Bengal and merged it with the Assam. Perhaps the main British motives were to curtail the influence of Bengali politicians and the split of Bengali people. अब यहाँ बिसकली बता रहे हैं कि भई यह जो divide किया था बिसकली उन्होंने किया कि जो आपके Assam का area था न उसको भी बंगाल के अंदर मिला दिया और कहा कि भई यह आपका East Bengal है यह आपका West Bengal है इससे बिसकली वोग यही बात दिखाना चाते थे कि भई आपे जो बंगाल as they may be called opposed it अब यहाँ पर बताते हैं कि भई जो आपके बंगाल को उन लोगों ने बाटा इसको लेकर यहाँ लोगों के अंदर काफी ज़्यादा गुसा आया करोध आया और साथ में बताते हैं कि जो Congress के आपके दोनों टाइप के लिटर थे यानि कि जो moderate थे कि भई हम विरोध किया फिर बताते हैं large public meetings and demonstrations were organized and novel methods of mass protest developed the struggle that unfolded came to be known as the सवदेशी movement strongest in the बंगाल but with echoes elsewhere too in the delatic andra for instance it was known as the वंदे मातरम movement अब यहाँ पर कहते हैं कि भई आंदरा के अंदर इसको वंदे मातरम movement कहा कहीं इसको सवदेशी movement कहा अब यहाँ पर लोग इकठा हुए हो चाहते थे कि भई जो बंगाल का यह लोगों ने किया है यह बिल्कुल करद किया है ठीक है अब यही बात थी पीछे यार आप इस पिक्चर को ध्यान से देख सकते हैं यह पिक्चर है आपके बाल गंगा थर तिलक की और इसके बारे में बाते बताता है कहता है नोटिस दी नेम ओफ दी नूजपेपर देखने को मिलेगा इसके अंदर यह काफी सारे बाते लिखते थे ब्रिटिश लोकों के खिलाफ ठीक है उसके बाद आप फिकर इस फोर्थ को देखो यहाँ पर कहता है कि 1000 join the demonstration during the सवदेशी movement कि भी जो आपके सवदेशी movement चलाई गई अब सवदेशी movement आपके बंगाल के डिवाइड पर चली इस बात को भी आप याद रखना तो उसके अंदर जो भेडी कठावी उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है फिर कहता है कि भई यहाँ पर फिर क्या होने लगा कि वो ब्रिटिश लोगों की बिल्कुल अपोज होने लगे और कुछ का यह कहना था कि भई यहाँ पर हमें revolutionary violence यानि कि थोड़ी बहुत यहाँ पर अहीं सा का भी इस्तमाल करना पड़ेगा यानि कि भई जो मार पिटाई का काम होता ह वो भी करना पड़ेगा आजादी के लिए बहुत जरूरी है फिर बताते हैं the opening decades of the 20th century were marked by the other development as well कि फिर आपकी बीस भी स्ताबदी की शुरुआत होने वाली थी तो यहाँ पर भी आपकी काफी सारे बदलाव हाए तो चलो उनके बारे में भी देखती हैं तो यहाँ पर बत भी अपने एक Muslim League बना लिया आपकी DECA के अंदर जो कि आपकी 1906 पे बनाए ठीक हैं फिर कहते हैं the League supported the partition of Bengal it desired separate elaborates for Muslims and demand considered by the government 1909 अब यहाँ बताते हैं कि यह वो लोग जो बंगाल का आपका विभाजन हुआ इससे सहमत थे और उनको यह बात सही लगी क्योंकि Muslim लोगों के लि आते हैं some of the seats in the council were now reserved for the Muslim who would be elected by the Muslim voters कि अब election के अंदर कुछ सेटे Muslim लोगों के लिए भी बचा के रखे जाने लगी क्योंकि आर वो Muslim लोग वोट भी करते और अपने जो Muslim था उसको ही चुनते इससे बिसिकली होने के लगा कि जिस धरम के लोग थे न वो अपने धरम को लोगों को ही वोट करने लगे तो ऐसा कुछ सिस्टेम हम यहाँ पे निकल के आने लगा फिर बताते हैं revolutionary violence क्या होता है इसके बाद काउंसल का मतलब बताता है कहता है एन अपोइंटिड और इलेक्टिड बोड योफ पीपल विद एडमिस्ट्रेटिव एडवाईजरी काम करे लोगों के परसासन के लिए काम करे और लोगों द्वारा चुने गई हो उसको हम कांसिर बोल देते हैं ठीक है पर नेक्स्ट वीच पर पिक्चर देखी यह है आपके लाला लाज पतर है की पिक्चर और यहां पर बताते हैं अब यह आरिया समाज के भी एक्टिव मेंबर माने जाते हैं उन्हें बताया जाता है कि आपके रैडिकल ग्रूप से भी लोगों करते थे यह उसके विरुद थे जो लोग यहां पर कहते हैं कि हम पिटिशन फाइल करेंगे यानि कि अंग्रेजों से रिक्वेस्ट करेंगे उनको लिखके भीजएगे कि आप हमारी मांगों को माने तो वैसे वो नहीं मानने वाले हमें उनके विरुद कुछ ना कुछ करना पड़े और कोई चीज मिस होगे तो आप उसको वीडियो को रिवाइन करके अगर कोई डाउट फिर भी आपका आता है तो आप मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं आपको डिस्क्रिप्शिर के अंदर लिंक देखने को मिल जाएंगे या फिर आप नीचे कोमेंट कर सकते हैं अगर आप झाल कर समय है तो आपक सुझ है तो आपको डापको